नमस्ते किसान भाइयों, एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel के अंदर। आप देख रहे हैं SKN Technical News। आज टेक्निकल जानकारी के अंदर हम आपको रिव्यू करेंगे 5 HP diesel engine से बारे में, उसी की जानकारी इस वीडियो में देंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करने से पहले छोटा सा रिक्वेस्ट है, चैनल पर आप पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को कर दें एक लाइक। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं दोस्तों। ये है हमारे पास 5 HP का डीजल इंजन, जिसके हम सिंचाई कर सकते हैं और इसके मल्टी यूज़ भी कर सकते हैं, यानी इसका जो पंप हटा के आप जनरेटर बना सकते हैं इसका, या जुगाड़ बनाकर खेतों में कुल्पा निकाल सकते हैं। और इस पंप के आप बहुत सारे ऐसे यूज़ कर सकते हैं अपनी आवश्यकताओं के अनुसार। तो चलिए बात करते हैं इसका जो 4 लीटर का डीजल टैंक है इसका, और ये 5 HP का डीजल इंजन है। इसकी सारी जानकारी यहाँ पर लिखी हुई है, देखिए आप यहाँ से अच्छे से पढ़ सकते हैं कौन सी कंपनी का है, 5 HP का है और इसके 3600 RPM है। देखिए आप आसानी से इसको देख सकते हैं, बहुत ही अच्छे। और ये मैनुअल स्टार्ट है, इसको यहाँ पर देखिए इसको रस्सी डाल के स्टार्ट किया जाता है। और यहाँ पर इसका साइलेंसर है, और यहाँ से जब आप कभी डीजल इसका इंजन ऑयल चेंज करें तो इस ढक्कन को हटाकर इसके अंदर आपको 1 लीटर इंजन ऑयल डालना है। और यहाँ पर इसका ये जो आप देख रहे हैं ये है गेज, इंजन ऑयल का गेज चेक करने के लिए। और ये है एयर क्लीनर विथ ऑयल है, इसके अंदर ऑयल डला हुआ है, तो ये एयर क्लीनर है। और यहाँ से इसको कैप को हटाकर डीजल अंदर डाला जाता है। अब बात करते हैं इसके जो डीजल फिल्टर लगे हुए हैं, यहाँ पर डीजल फिल्टर लगे हुए हैं इसके, जो नॉर्मली इंजन में आते हैं। और ऐसा इंजन आपको ऑटो के अंदर मिल जाएगा, जो डीजल बुलेट होती है उसमें मिल जाएगा। और कभी-कभी जब डीजल ख़त्म हो जाता है तो एयर आ जाती है, तो एयर निकालने के लिए यहाँ पर देखिए नोजल के यहाँ पर ये स्क्रू दिया है, उसको ढीला करके आप निकाल सकते हैं। चलिए बात करते हैं इसके पंप की। तो ये महिंद्रा का 6 HP का पंप है, ये लिखा हुआ महिंद्रा। और इसके जो इनपुट पाइपलाइन है वो 3 इंची पाइपलाइन से पानी इनपुट होता है और 2.5 इंची से आउटपुट होता है। आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा पानी फ्लो करता है ये। और एक घंटे के अंदर इसकी डीजल की जो खपत है वो 800 ग्राम के समथिंग है, यानी 1 लीटर के अंदर अंदर आपको 1 घंटे में एवरेज देता है, बहुत ही अच्छा। तो चलिए अब इसको हम दूसरी साइड पे आपको दिखाते हैं।
तो चलिए इस साइड से भी आपको अच्छे से दिखा दें हम इंजन को। यहाँ पर कुछ इसके मैनुअल स्विच है। यहाँ पर देखिए, इसको आप इस तरीके से धक्का मारेंगे तो इंजन ऑफ हो जाएगा। और यहाँ पर देखिए इसका एक्सीलेटर है, ये यहाँ से इसको ढीला करके आप इसके RPM को सेट कर सकते हैं। और इसके अंदर क्या क्या समस्याएं आती हैं वो भी हम आपको दिखा दें। इसके अंदर किसान भाइयों ज़्यादा कुछ समस्या नहीं आती है। हम इसको तकरीबन 2012 से इसका यूज़ कर रहे हैं। हमें काफ़ी साल हो गए इसको हम नदी नाले के अंदर डाल के खेतों में सिंचाई करते हैं। तो सबसे पहले तो इसके अंदर एक तो पाइप जॉइंट करने की आपको हल्की सी समस्या रहती है। इसको बार बार पाइप लगाना होता है ऊपर और दोनों नीचे का। और इसके अंदर पानी यहाँ पंप तक भरना होता है। यहाँ तक पानी नहीं भरेंगे और एयर अगर रह गया पानी के अंदर तो इंजन पानी पकड़ेगा नहीं, यानी पानी का रोटेशन नहीं बनेगा, फिर पानी उठाएगा नहीं पंप। तो यहाँ पर पानी भरना, पाइप लगाना, उसके बाद क्या करना, आपको हाथ से स्टार्ट करना। एक रस्सी होती है जिसको यहाँ पर आप देख सकते हैं, इसको इसके जो व्हील लगी हुई, पुल्ली लगी हुई है, इस पुल्ली के यहाँ पर आपको रस्सी लपेट के खींचना होता है। खींचने के बाद ये आसानी से स्टार्ट हो जाता है। और इसके अंदर आप देखेंगे 200 से 250 घंटा इंजन चलने के बाद आपको इंजन ऑयल चेंज करना होता है। बाकी इसके अंदर कोई समस्या नहीं है। इंजन काफ़ी छोटा है, इसका वेट 70 किलो से 75 किलो के आसपास है। तो इसको दो आदमी आसानी से बाइक पर रखकर जहाँ भी आपका खेत है, नाला है, वहाँ पर ले जाके आप इसको सिंचाई कर सकते हैं। और इसका जो एक मेन जुगाड़ मैं यहाँ पर बताता हूँ, इस इंजन का स्टार्ट होने के बाद वाइब्रेशन बहुत करता है। अगर वाइब्रेशन ज़्यादा हो रहा है आपका इंजन तो नीचे आप किसी ऑटो का टायर रख दें, जैसा कि हमने यहाँ पर रखा हुआ है। ऐसा टायर अगर आप इसके चेसिस के नीचे रखेंगे तो इंजन बिल्कुल भी वाइब्रेशन नहीं करेगा और हिलेगा नहीं। अगर ऐसा टायर नहीं रखेंगे तो वाइब्रेशन के कारण इधर उधर घूमता रहेगा और आपके पाइप टूट सकते हैं। बाकी बहुत अच्छा इंजन है। इसकी कीमत की बात करें तो 35,000 के समथिंग हमें इंजन मार्केट से ख़रीद के लेके आए थे और इस पर 10,000 रुपये की सब्सिडी भी गवर्नमेंट के द्वारा हमें मिली थी। तो 25,000 के अंदर हमें ये इंजन मिल गया था और इसको हम काफ़ी सालों से यूज़ कर रहे थे और गए साल भी यूज करते हैं हम। इससे 10 बीघा ज़मीन के ऊपर सिंचाई करते हैं और हर साल हम इसको 50 से 60 घंटा इसका यूज़ भी करते हैं। यानी जो हम एक सिंचाई करते हैं उसमें 50 घंटे इंजन चलता है, तो हम 3 से 4 सिंचाई करते हैं, यानी 300 350 घंटा एक साल के अंदर हम इसको यूज़ करते हैं और काफ़ी सालों से यूज़ कर रहे हैं। बहुत अच्छा इंजन है और मैं किसानों को सलाह देना चाहता हूँ, अगर आपके कम ज़मीन है, बिजली का कनेक्शन नहीं है, तो आप 25,000 के अंदर मार्केट से या 30,000 ज़्यादा से ज़्यादा मान लीजिए, इसमें आप ये इंजन लेके आ जाइए और बहुत अच्छा पानी देता है। आपका 5 HP का सबमर्सिबल पंप या ओपन वेल पंप पानी देता है, उसके से ज़्यादा ये पानी आपको इंजन देता है। इसमें कोई दिक्कत नहीं है, बहुत अच्छा इंजन है। आप बोलेंगे भाई आपने इस साल यूज़ नहीं किया, तो हमारा यही कारण है इस साल यूज नहीं करने का कि हमने नया कनेक्शन करवा लिया है और वहाँ पर हमने सबमर्सिबल पंप डाल दिया है। तो इससे तो एक तो डीजल की बचत हुई है और बार बार इसको नाले में ले जाना, वापस घर पे लाना, वो सारी झंझट भी ख़त्म हो गए। तो आपके अगर कम ज़मीन है और आपके बिजली का कनेक्शन नहीं है तो आप इंजन का यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छा इंजन है। और मान लो अगर आप सिंचाई करते हैं उस समय इससे सिंचाई कर सकते हैं, और सिंचाई होने के बाद अगर आपके घर पे लाइट की समस्या है तो यहाँ पर देखिए ये जो पंप है इसको आप हटा लें और इसके आप डाई लगा दें, डायनामो लगा के सिंगल फेस का आप जनरेटर तैयार कर सकते हैं। या फिर इस पंप को हटा के आप 4 व्हील द्वारा एक ऐसा जुगाड़ बनाएं जिसके ऊपर इस इंजन को सेट कर दें और फिर उससे आप अपने खेतों में कुल्पा निकालने का जुगाड़ बना सकते हैं। तो आपको वीडियो काफ़ी सारे यूट्यूब पे मिल जाएंगे इससे जुगाड़ बने हुए। और ये आप देखेंगे कि जो शुरू में डीजल बुलेट चलाई थी, अभी बंद हो गए मार्केट में, उसके अंदर जो इंजन आता था सेम यही Greaves कंपनी का इंजन है और बहुत ही ज़ोरदार इंजन है, डीजल ऑपरेट इंजन है ये। और मैं इस बार इसकी पूरी डिटेल यहाँ पर आप देख सकते हैं, बहुत अच्छा इंजन है। इसके अंदर मेंटेनेंस बिल्कुल कम है, यानी आपको ऑयल चेंज करना है एक बार और एक साल भर आपका चलता रहेगा, ये आपकी सिंचाई होती रहेगी। और हम काफ़ी सालों से इसका यूज़ कर रहे हैं, इसलिए मुझे लगा कि किसान भाइयों को इसके बारे में भी थोड़ी जानकारी दे दी जाए, ताकि जिन भाइयों के बिजली का कनेक्शन नहीं है, मोटर ट्यूबवेल नहीं है, वो इंजन से सिंचाई करते हैं। दोस्तों ये क्या है कि छोटा इंजन है, 70-75 kg का इंजन होने के साथ ही इसका वेट कम है, इसको आसानी से ले जा सकते हैं। आप इसको एक ट्रॉली नुमा बना के, इसका जुगाड़ बना के बाइक के पीछे भी खींच के ले जा सकते हैं, इसके नीचे पहिए लगा के, तो वो भी आप इसे कर सकते हैं। तो एक तो क्या बड़े इंजन आते हैं 8 HP के, 5 HP के या 12 HP के, वो काफ़ी बड़े होते हैं और 5 से 6 आदमी चाहिए उसको और ले जाने लाने में, और नदी नाले में एक बार डाल दे तो वापस निकालने में काफ़ी समस्या होती है। तो इसी सारी समस्याओं से जूझते हुए हमने ये इंजन ख़रीदा है और फुल पैसा वसूल इंजन है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है आपको। एक बार आप भी लेके आइए और इसका यूज़ करिए, फिर आप बताइए कि कैसा लगा। और अगर आप कोई भाई इसका यूज़ कर रहा है तो कमेंट में ज़रूर बताएं इसका रिव्यू कि भाई किस तरीके से आपके साथ इस पंप के सहयोग हैं, यानी ये पंप आपका सहयोग किस तरीके से कर रहा है, आप ज़रूर कमेंट के माध्यम से बता सकते हैं। और ऐसी नई नई टेक्नोलॉजी से जुड़ी या किसानों के सारी टेक्निकल जानकारी हम टेक्निकल चैनल के ऊपर लेके आते रहेंगे। इस वीडियो में इतना ही, मिलिए नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, take care, all the best.